हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है एक बार फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। चलिए आज हम लोग आईटीआई से रिलेटेड जो रैंक कार्ड जारी हुआ है उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, कि कैसे उसका रैंक कार्ड डाउनलोड करना है। सबसे पहले क्या करना है, आप गूगल क्रोम में आइएगा। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे गूगल क्रोम दिख रहा है, यहाँ पे आइएगा, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे B C B C E C E, ठीक है, ये सर्च कीजिएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके ऊपर जाइएगा तो आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आएगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे जो दिख रहा है वो थोड़ा सा जूम कर दिए, देखिए जूम करने के बाद कुछ इस तरीके का दिख रहा है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा rank card of ITI, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा। आपको रोल नंबर यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ टाइप करना है। तो ठीक है, मैं आपको एक डेमो देना चाहता हूँ। तो रोल नंबर मैं किसी भी स्टूडेंट का ले लेता हूँ, जैसे कि एक है सताईस जीरो, ठीक है, ये रोल नंबर है, इसका डेट ऑफ बर्थ मैं डाल देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ आपका इसका हो गया सत्रह ग्यारह, ठीक है, इसका डेट ऑफ बर्थ हो गया जो मैंने फुलफिल कर दिया है। तो आप क्या करिए, यहाँ पे डायरेक्ट शो रैंक यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे शो रैंक दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको ऑटोमेटिक यहाँ से आपका रैंक कार्ड आ जाएगा। कुछ इस तरीके का यहाँ पे रैंक कार्ड आपको आएगा, ठीक है, दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे रोल नंबर दिया हुआ है, रोल नंबर दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ है, उसके बाद नाम, कैंडिडेट नेम, पिता का नाम, माता का नाम, जाति, जो जेंडर है वो दिया हुआ है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और जो मतलब मिला हुआ है कॉलेज वो दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद रैंक कार्ड देखिए यहाँ पे आ गया। अब बात कर लेते हैं कि आपका एडमिशन होगा या नहीं होगा, ठीक है। देखिए ये डिपेंड करता है कि आपके ज़िले में कितना मतलब कि सीट है। अब अकॉर्डिंग टू योर डिस्ट्रिक्ट कि सीट वहाँ पे कितना है। अगर सीट वहाँ पे ज़्यादा है तो आपको उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। जैसे सीतामढ़ी की बात करें तो वहाँ पे 600 तकरीबन सीट है और इनका है जनरल में अनरिजर्व में, देखिए यहाँ पे देखिए अनरिजर्व्ड लिखा हुआ है, अनरिजर्व्ड में यहाँ पे एक सौ चौहत्तर है, तो इनका कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए बीसी में, इसका बीसी में भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे जाति में भी जो इनकी जाति का है तो यहाँ पे बीसी में भी इसका डायरेक्ट 79 है, तो इनका जो है यहाँ पे होने की उम्मीद सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसको डाउनलोड कैसे करेंगे, इसका पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे आप प्रिंट का ऑप्शन देख रहे दिख रहे हैं, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आइएगा, यहाँ पे पीडीएफ दिखेगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे पीडीएफ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको नाम देना पड़ेगा। देखिए नाम यहाँ पे आ गया, इस पर नाम दे दीजिएगा और इसका सेव का बटन दबा दीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। देख समझ गए आप लोग। चलिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।